आप देख रहे हैं BLUE TIGER NEWS CHANNEL। हमेशा देखिए आपका हमसफर, आपका साथी, BLUE TIGER NEWS CHANNEL।
दोस्तों, हम हैं एडवोकेट सुधीर एच तायडे, संचालक तथा मुख्य संपादक, BLUE TIGER NEWS CHANNEL, Amravati, Maharashtra. सबसे पहले BLUE TIGER NEWS CHANNEL के कार्यक्रमों को नियमित रूप से देखने वाले भारत के तमाम दर्शकों का तथा BLUE TIGER NEWS CHANNEL के कार्यक्रमों को नियमित रूप से सुनने वाले भारत के तमाम श्रोताओं का हम हार्दिक हार्दिक स्वागत करते हैं और आप सभी को धन्यवाद देते हैं। दोस्तों, एक हिंदी फिल्मी गीत मेरी आवाज़ में, एक हिंदी फिल्मी गीत मेरी आवाज़ में इस सेगमेंट में आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं और आप सभी को हम आज इस सेगमेंट में एक पुरानी मशहूर हिंदी फिल्म का हिंदी फिल्मी गीत आपके सामने हमारी अपनी खुद की आवाज़ में प्रस्तुत करने जा रहे हैं। दोस्तों, ये हिंदी फिल्म का शीर्षक है वह कौन थी। हिंदी फिल्म थी वह कौन थी। ये हिंदी फिल्म 1964, 1964 में रिलीज हुई थी और इस हिंदी फिल्मी गीत का शीर्षक है लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो। लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो। और इस मशहूर हिंदी फिल्मी गीत को गाया था प्रख्यात पार्श्व गायिका लता मंगेशकर जी। इस हिंदी फिल्मी गीत के गीतकार है राजा मेहंदी अली हसन और इस मशहूर हिंदी फिल्मी गीत को संगीत दिया था मदन मोहन साहब ने। दोस्तों, एक बात यहाँ हम कहना चाहते हैं कि ये जो हिंदी फिल्मी गीत है, ये हिंदी फिल्मी गीत अभिनेत्री साधना और अभिनेता मनोज कुमार, इन दोनों फिल्मी अभि अभिनय कलाकारों के ऊपर में फिल्माया गया था और यह गीत हिंदी फिल्मी फिल्म में साधना जी गा रही है, इसलिए इसको फीमेल वॉइस में लता मंगेशकर जी ने प्रस्तुत किया था। लेकिन आपको बताना चाहते हैं कि इस गीत के शब्द बहुत ही अर्थपूर्ण है। यह गीत बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बेहतरीन है और इसलिए अनेक हिंदी फिल्मी गीतों के शो पर अनेक मेल सिंगर्स ने, अनेक पुरुष गायकों ने भी इसे प्रस्तुत किया है। भारत के हिंदी फिल्मी जगत के मशहूर पार्श्व गायक सोनू निगम जी, इन्होंने भी इसे अपने हिंदी फिल्मी गानों के शो में प्रस्तुत किया है और भारत के अनेक पुरुष गायक इसे अपने गाने के प्रोग्राम में बार बार प्रस्तुत करते हैं। हालांकि हिंदी फिल्मी फिल्म में यह गीत लता मंगेशकर जी ने गाया है, लेकिन यह गीत इतना बेहतरीन है, शब्द इतने बेहतरीन है कि इसको पुरुष गायक भी अपनी आवाज़ में प्रस्तुत कर सकते हैं। माशुका जिस प्रकार इस गीत को अपने आशिक के लिए गा सकती है, उसी प्रकार एक पुरुष आशिक भी अपने माशुका के लिए यह गीत प्रस्तुत कर सकता है। हम इस हिंदी फिल्मी गीत को प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं अपनी खुद की आवाज़ में। तो लीजिए, सुनिए हमारी अपनी खुद की आवाज़ में लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो। लग जा गले, लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। लग जा गले।
हमको मिली है आज ये घड़ियां नसीब से, हमको मिली है आज ये घड़ियां नसीब से। जी भर के देख लीजिए हमको करीब से, फिर आपके नसीब में ये बात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले। पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार, पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार। बाएं गले में डाल के हम रोल जार जार, आंखों से फिर प्यार की बरसात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले, लग जा गले, लग जा गले। तो दोस्तों, यह था मशहूर पुरानी हिंदी फिल्म वह कौन थी का मशहूर हिंदी फिल्मी गीत, और इस हिंदी फिल्मी गीत को हमने आज अपनी खुद की आवाज़ में, अर्थात एडवोकेट सुधीर एच तायडे की आवाज़ में आपके सामने प्रस्तुत किया है। दोस्तों, यह मशहूर हिंदी फिल्मी गीत हमारी अपनी खुद की आवाज़ में आपको कैसे लगा, आप अपनी प्रतिक्रिया हमारे ट्विटर अकाउंट पे, हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे, हमारे फेसबुक अकाउंट पे, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे या हमें हमारे मोबाइल फ़ोन पे प्रत्यक्ष रूप में संपर्क करके आप अपनी प्रतिक्रिया भेज सकते हो। आप सभी के प्रतिक्रियाओं का हमें बड़ा बेसब्री से इंतज़ार है। अब हमें एडवोकेट सुधीर एच तायडे को इजाज़त दीजिए। अगली बार एक हिंदी फिल्मी गीत मेरी आवाज़ में, एक हिंदी फिल्मी गीत मेरी आवाज़ में इस सेगमेंट में हम आपसे फिर रूबरू होंगे एक मशहूर हिंदी फिल्म के, हिंदी फिल्मी गीत के साथ। अब हम अपने संवाद को यहाँ विराम देते हैं। धन्यवाद।